दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आप अपने email आईडी का gmail अकाउंट का पासवर्ड भूल चुके हैं तो आप कैसे अपने gmail आईडी का या आप अपने email आईडी का पासवर्ड कैसे पता करेंगे या आप उसे कैसे फॉरगेट करेंगे। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद अपने इस लोगो पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाता है मैनेज योर गूगल अकाउंट, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके email आईडी का अकाउंट ओपन हो जाएगा मैनेज करने का। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है आपको सिक्योरिटी का, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं उसके बाद थोड़ा सा नीचे आना होगा और यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है पासवर्ड के नाम से, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप पासवर्ड पर क्लिक करते हैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना होगा। वेट करने के बाद यहाँ पर आप एक अपना नया पासवर्ड बना सकते हैं, बट आपको यहाँ पर पहले अपना पुराना वाला पासवर्ड यहाँ पर डालना होगा और यहाँ से नेक्स्ट करना होगा, तब आपके सामने एक नया पासवर्ड बनाने का पेज आएगा। अब आपको यहाँ पर पुराना पासवर्ड नहीं पता है तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है फॉरगेट पासवर्ड, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने एक नया पेज आ जाता है। यहाँ पर देखेंगे कि आ जाता है कंटिन्यू, तो अपने फ़ोन का स्क्रीन का जो लॉक है वो आपको यहाँ पर डालना होता है। तो आप यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। हम कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं, हम अपने फ़ोन का यहाँ पर लॉक डाल देते हैं जो हमारे फ़ोन में लगा हुआ है। जब आप यहाँ पर लॉक डाल देते हैं, लॉक डालने के बाद थोड़ा सा वेट करेंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके सामने एक नया पेज आ चुका है जहाँ पर आपको एक अपना नया पासवर्ड बनाना होता है। तो यहाँ से एक नया पासवर्ड आप बना लेंगे, वही पासवर्ड यहाँ पर डालेंगे, चेंज पासवर्ड पर क्लिक करेंगे तो आपके email आईडी और gmail अकाउंट का पासवर्ड यहाँ से चेंज हो जाता है। तो ये होता है आसान तरीका, जब अपने email आईडी gmail आईडी का पासवर्ड आप भूल जाते हैं तो उसे आप चेंज कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।